Hey guys, welcome to my channel. I hope you guys are well. तो आज के इस लेक्चर में हम करेंगे methods of preparation of haloarenes. Okay, haloalkanes के हमने कंप्लीट कर लिए थे, अब हम haloarenes के स्टार्ट करेंगे। The very first method is direct halogenation of aromatic ring. तो नेम से क्लियर है कि Aromatic Ring की halogenation करनी है हमें, और इसे हम Electrophilic substitution of Arenes भी बोलते हैं। ये चीज़ आपको मैं मैकेनिज्म में बताऊंगी कि हम इसे Electrophilic सब्सटीट्यूशन क्यों बोलते हैं। ओके, तो अब इस केस में होता क्या है कि कोई भी अरोमेटिक कंपाउंड कंसीडर करो या बेंजीन रिंग कंसीडर करो, ओके, तो उसको रिएक्ट करवाना है हैलोजन के साथ, halogens के साथ करवाना है, that may be chlorine and bromine, ठीक है, रिएक्ट करवाना है हैलोजन के साथ, ओके जी, बट कंडीशंस अप्लाई करनी है। वो दो कंडीशंस क्या हैं, एक तो क्या करेंगे कि हम एनहाइड्रस फेरिक क्लोराइड या फिर aluminium chloride as a catalyst add करेंगे। जनरली क्या होता है कि ये Lewis एसिड्स होते हैं, ठीक है, हम वो एज अ catalyst या फिर हम इसे एल्यूमिनियम क्लोराइड, ठीक है, एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ भी करवा सकते हैं, एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड। तो ये ना Lewis एसिड्स होते हैं, हमें Lewis एसिड्स ही ऐड करने होते हैं। ओके, एक तो ये चीज़, और टेम्परेचर 310 से 320 केल्विन तक। ओके जी, तो जब हम ये वाली कंडीशंस अप्लाई करेंगे ना, देन क्या होगा कि जो हैलोजन एटम है वो एक H को रिप्लेस कर देगा और वहाँ पे जाके खुद अटैच हो जाएगा और हमें अपना डिज़ायर्ड प्रोडक्ट haloarene ऑब्टेन होगा। तो देखो यहाँ पे जो हैलोजन एटम वो अटैच हुआ, ठीक है, तो यहाँ का जो H था वो एक हैलोजन के साथ एज अ साइड प्रोडक्ट वो रिमूव हो गया। ओके, तो ये चीज़ होती है एक्चुअल reaction. हम मतलब कोई भी हैलोजन ले सकते हैं, लाइक यहाँ पे क्लोरीन भी अटैच हो सकता है, ब्रोमीन भी अटैच हो सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा कि H C L, H B R, ये जो है ना, ये as a side product remove हो जाएंगे। ओके, तो ये बेसिकली ये वाली reaction होती है direct halogenation में। अब जो मेन है ना वो इसका मैकेनिज्म है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, मैकेनिज्म।
मैकेनिज्म से आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। देखो तो फर्स्ट इसमें स्टेप क्या आता है, फर्स्ट आता है कि हमें इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना। क्या जनरेट करना है? इलेक्ट्रोफाइल। तो आप वही लिखोगे कि जो फर्स्ट स्टेप है that is generation of electrophile. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो मैंने क्या बताया कि reaction के लिए हमें catalyst चाहिए। वो catalyst क्या कंसीडर करते हैं हम? Lewis acids. ठीक है, that may be anhydrous ferric chloride हो सकता है, ठीक है, एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड हो सकता है, एक्सेट्रा। तो वो कुछ भी हो सकता है। तो अब देखो क्या होगा कि हमें क्या लेना है, कोई भी हैलोजन एटम कंसीडर करना है, तो हम हैलोजन को ऐसे लिख सकते हैं, मैंने क्लोरीन गैस कंसीडर की, ठीक है, तो मैंने क्लोरीन कंसीडर किया है यहाँ पे। तो नेक्स्ट मैंने क्या लिखा, ये वाला फेरिक क्लोराइड, Lewis acid. अब जो ये Lewis एसिड्स है ना, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज होती हैं। क्या? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज होती हैं। तो देखो डेफिशिएंट है मीन्स इन्हें इलेक्ट्रॉन्स चाहिए अपनी डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए। एंड साथ में देखो तो इसे इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं, साथ में इलेक्ट्रॉन्स कितने सारे प्रेजेंट है। तो क्या होगा कि जो ये लोन पेयर्स प्रेजेंट है ना इसके ऊपर, ये एक इस पर अटैक कर देगा, ठीक है, अटैक कर देगा। Then जो नेक्स्ट चीज़ हमारे पास आएगी वो क्या है, देखो इसके तो lone pair as such present है, अब क्लोरीन पे डेफिशिएंसी आ गई F E C L three, क्योंकि वो एक बॉन्ड मतलब स्टेबल एक बॉन्ड बना सकते हैं, अब उसके साथ दो बन रहे हैं तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। इस पॉजिटिव चार्ज को कंपनसेट करने के लिए क्या किया कि ये पूरा बॉन्ड, ये दोनों इलेक्ट्रॉन मैंने इस वाले क्लोरीन पे शिफ्ट करवा दिए, ठीक है, इस पे शिफ्ट करवाए तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर ये दोनों इस पे शिफ्ट हो गए, ये तो बेचारा अब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया ना, तो हमारे पास जो फाइनल चीज़ आई वो ये, ठीक है, एंड जो F E C L four negative था वो रिमूव हो गया। अब हमें चाहिए भी यही चीज़ थी, अब इस पे पॉजिटिव चार्ज है, मीन्स ये क्या है, एक इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज। तो यही चीज़ तो हमने देखनी थी, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज, ओके। और इसका नेम क्या होता है, क्लोरोनियम आयन।
ओके जी, क्लोरोनियम आयन। तो देखो, तो अब पहली बात क्लियर हुई कि हमने क्या बोला था, electrophilic substitution of arenes. Electrophile तो आ गया। अब अब नेक्स्ट क्या चीज़ है कि जो ये वाला इलेक्ट्रोफाइल है ये बेंजीन रिंग पे अटैक करेगा, ठीक है। देन हमारे पास इंटरमीडिएट्स बनेंगे। तो नेक्स्ट जो स्टेप है वो क्या है, formation of carbocation intermediate. Okay, formation of carbocation intermediate. Okay, next step हमारा ये वाला है। अब इस केस में क्या होगा, देखो क्या था कि ये हमारी बेंजीन रिंग या कोई भी आप एरोमेटिक कंपाउंड कंसीडर कर सकते हो, ठीक है, Aromatic Ring, और ये हमारा इलेक्ट्रोफाइल क्लोरोनियम आयन। देखो ये बेचारा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसे इलेक्ट्रॉन्स चाहिए अपनी डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए, और देखो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे हैं, तो क्या होगा कि देखो ये वाला बॉन्ड है ये कम्प्लीटली मूव किया इस वाले कार्बन पे, ठीक है, इस वाले पे किया तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया, यहाँ पे पॉजिटिव। अब जो ये चीज़ है ये अटैक करेगी इस पे, तो आ रही है ना बात समझ में, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, अब इसने इस पे अटैक किया तो इसकी डेफिशिएंसी पूरी हो जाएगी ना इसके साथ बॉन्ड बना के, क्योंकि इसे इलेक्ट्रॉन्स मिल गए। तो अब क्या प्रोडक्ट बनेगा हमारे पास, देखो कुछ ऐसा बना, यहाँ पे Cl आ गया और ऑब्वियस सी बात है कि दोनों इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन पे गए तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। तो अब आप देखो कि ये एक कार्बन है और यहाँ पे पॉजिटिव साइन आ गया, तो ये क्या बना, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट। क्या बना, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट, ठीक है, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट। अब आप देखो कि ये resonance stabilized है, कैसे, ये वाला बॉन्ड यहाँ पे मूव करेगा, ठीक है, यहाँ पे मूव किया, देन क्या आया हमारे पास, ये वाला बॉन्ड ऐसा, ये एज सच पॉजिटिव चार्ज आया यहाँ पे, यहाँ पे Cl अटैच्ड है। अब ये वाला बॉन्ड यहाँ पे मूव कर सकता है, ठीक है, ये मूव किया, ये यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। ओके, तो देखो आप देख सकते हो कि जो ये वाला कार्बोकैटायन बना ये resonance stabilized है, क्या है? Resonance stabilized. तो मतलब ऐसे लिखने की बजाय हम इसे ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि ओवरऑल यहाँ पे सारा पॉजिटिव चार्ज की मूवमेंट हो रही है, तो ये रेजोनेंस हाइब्रिड हो गया इन तीनों स्ट्रक्चर्स का। ओके, तो ये चीज़ आप नोट डाउन करो। अब एक और बात यहाँ पे बतानी है कि जो ये वाला स्टेप है ना, ये स्लो स्टेप है। अब आप एक बात ध्यान में रखो कि जिस reaction में या जिस स्टेप में रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स बनते हैं, अब यहाँ पे इंटरमीडिएट बन रहा है ना, पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो जिस केस में क्या होता है कि जो रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स बनते हैं ना, वो स्टेप स्लोएस्ट स्टेप होता है। याद रखो कि जिस स्टेप में क्या होगा कि रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स बनेंगे ना, वो स्टेप ऑलवेज स्लो स्टेप होगा। ठीक है, तो अब हमारे पास ये चीज़ आई थी जो कि resonance stabilized है। अब नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट हमारे पास product formation, third step. Second step समझ में आया, हमारे पास क्या बना, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट। नेक्स्ट हमारे केस में क्या होगा कि लॉस ऑफ प्रोटॉन, ठीक है, प्रोटॉन का लॉस होगा, then हमारे पास प्रोडक्ट आएगा। Loss of proton from carbocation intermediate, ठीक है, प्रोटॉन का लॉस होगा। अब ये चीज़ भी अपना ध्यान से समझो कि इस केस में क्या होगा। देखो हमारे पास क्या, ये रेजोनेंस हाइब्रिड आया, हमने ऐसे लिखा यहाँ पे सी एल, और मतलब आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे भी लिख लो, ठीक है। अब क्या होगा कि यहाँ पे F E C L four negative था, यही चीज़ हमने रिमूव की थी ना, तो इस केस में क्या है कि एक सी एल नेगेटिव है, तो वो क्या करेगा कि ये H को as a H positive remove करेगा। अगर ये वाला H as a H positive remove हो रहा है ना, तो जो ये वाला बॉन्ड पेयर है तो वो तो एज सच रहेगा और वो शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे कम्प्लीटली। अगर देखो ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस बॉन्ड के यहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं तो ये डेफिशिएंसी कंप्लीट हो गई अब, तो ये पॉजिटिव चार्ज रिमूव हो जाएगा और यहाँ से जो H है वो एज अ H positive इस Cl नेगेटिव के साथ वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। एंड हमें क्या, हमारा फाइनल जो प्रोडक्ट है वो ऑब्टेन होगा C L H C L, and जो हमने catalyst ऐड किया था F E C C L three वो भी हमें एंड पे ऑब्टेन हो गया। तो ये चीज़ थी मैकेनिज़्म इसका।
ओके, तो अब आपको आई थिंक खुद ब खुद क्लियर होगी होगी ये बात कि हम इसे Electrophilic सब्सटीट्यूशन क्यों बोलते हैं। क्यों बोलते हैं इसे Electrophilic सब्सटीट्यूशन? देखो, एक हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल था, ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल था, उसने किया बेंजीन रिंग पे अटैक, ठीक है, बेंजीन रिंग पे अटैक किया और एंड पे हुआ क्या कि वो खुद उस रिंग पे अटैच हो गया और जो वहाँ पे H प्रेजेंट था उसे सब्सटीट्यूट कर दिया, सब्सटीट्यूट करके आप आ गया उसकी जगह पे, ठीक है। तो ये चीज़ होती है Electrophilic substitution of Arenes, electrophile आ गया H को सब्सटीट्यूट करके। ओके, तो ये था मैकेनिज्म। तो अब मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात बताती हूँ भी क्या हो सकता है इस केस में। और अब देखो, जब ऑलरेडी एक Cl प्रेजेंट है, ऑलरेडी एक Cl प्रेजेंट है और फिर से हमने क्या है कि क्लोरीन ऐड कर दिया, हैलोजन ऐड कर दिया एक्सेस में, वही सेम कंडीशन कि एनहाइड्रस FeCl3 की प्रेजेंस के अंदर, देन क्या होगा। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि इस पे प्रेजेंट होते हैं ये लोन पेयर्स, इनकी वजह से जो Halogens हैं वो Ortho एंड para डायरेक्टिंग होते हैं, ठीक है, इन लोन पेयर्स की वजह से। देखो, एक तो हम कह सकते हैं कि जो ये Halogens हैं इनका इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग इफेक्ट होता है, ठीक है, सही बात है, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग इफेक्ट होता है, बट क्योंकि लोन पेयर्स प्रेजेंट है ना, उनकी वजह से क्या होता है कि ये अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करते हैं इस रिंग पे, ठीक है, डोनेट करेंगे, देन क्या होगा कि जो Ortho पोजीशन है एंड para पोजीशन, जब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करेंगे ना तो Ortho एंड para पोजीशन पे डेंसिटी मैक्सिमम हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम होगी। तो हमें चाहिए भी क्या, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चाहिए, क्योंकि जो अटैक करेगा वो तो एक इलेक्ट्रोफाइल है ना, इलेक्ट्रोफाइल होते हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो उन्हें क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ही चाहिए ना, जहाँ पे डेंसिटी मिलेगी वो वहीं पे अटैक करेंगे, तो उन्हें Ortho पे मिलेगी para पे मिलेगी, तो हमारा जो प्रोडक्ट है वो मिक्सचर आएगा Ortho एंड para प्रोडक्ट्स का, ठीक है, मिक्सचर ऑब्टेन होगा हमें। देखो Cl, तो यहाँ पे भी Cl आएगा, तो ये हमारे पास Ortho डाइक्लोरोबेंजीन या हमारे पास ये चीज़ आएगी जिसे हम क्या बोलते हैं, para डाइक्लोरोबेंजीन। तो ये पैरा, सॉरी यहाँ पे मैंने डाई, डाइक्लोरो बेंजीन और ये हमारे पास क्या आई, Ortho dichlorobenzene. Okay, तो अब समझ में आया कि वैसे तो ये एक्सेप्शन है halogens, क्योंकि लोन पेयर्स प्रेजेंट होते हैं ना, वो डोनेट करते हैं ये रिंग को, जिसकी वजह से जो Ortho एंड para पोजीशंस है ना, वहाँ पे क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम हो जाती है एंड जो इलेक्ट्रोफाइल्स है ना वो उन्हीं पोजीशंस पे जाके अटैक करते हैं। ओके जी, तो ये बात होती है। अब सपोज यहाँ पे हैलोजन की बजाय C H three group present है, सी एच थ्री तो पता ही है, एल्काइल ग्रुप, ठीक है। अगर ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है, ये भी क्या है, Ortho para डायरेक्टिंग, ठीक है, Ortho para डायरेक्टिंग। तो इस केस में भी क्या होगा, Ortho प्लस पैरा जो प्रोडक्ट्स हैं वो ऑब्टेन होंगे हमें। सिंपल, क्योंकि डोनेटिंग है तो Ortho एंड पैरा पे डेंसिटी ज़्यादा होगी and that's why ortho and para products हैं वो हमें ऑब्टेन होंगे। अब जो सेम जो मैंने बताई ना, अब आप ब्रोमीन के साथ भी ये reaction सेम कैरी आउट कर सकते हो। ओके जी, तो आयोडीन का केस मैंने आपको Haloalkanes में बताया था कि जनरली जो आयोडीन की reaction है ना वो हम कैरी आउट करते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की प्रेजेंस में। बताया था मैंने आपको, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की प्रेजेंस में, लाइक नाइट्रिक एसिड हो गया, एच आई ओ थ्री हो गया, ठीक है, इनकी प्रेजेंस में। क्यों करते हैं पता होगा आपको, क्योंकि जब हम reaction करते हैं ना देन हमारे पास एच आई प्रोड्यूस होता है। तो जो एच एन ओ थ्री है ये इस एच आई को कंज्यूम कर लेते हैं। एच एन ओ थ्री क्या, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ही जो एच आई को कंज्यूम करते हैं एंड जो reaction है वो कंप्लीट फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाती है, क्योंकि जो ये वाले केसेस है ना इनमें रिवर्सिबल रिएक्शंस होती हैं, ठीक है, रिवर्सिबल रिएक्शंस होती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि एच आई प्रोड्यूस होता है। जब ये एच आई कंज्यूम हो जाएगा इनकी वजह से जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स प्रेजेंट हैं, देन क्या होगा कि जो reaction है वो कम्प्लीटली फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है जी, कम्प्लीटली फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी। तो ये आप वो वाली वीडियो देख लेना, मैं आपको लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, देन आपको और क्लियर हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट एक और चीज़ आती है, ये तो था कि हमने डायरेक्ट मतलब जो Aromatic Ring है ना उस पे हैलोजन अटैच कर दिया। अगर साइड चेन पे करना हो, ठीक है, साइड चेन मतलब इस वाले कार्बन पे अटैच करवाना हो हैलोजन, देन क्या होगा, तो बस इसमें क्या करना है कि जो ये वाली reaction है ये सनलाइट की प्रेजेंस में होगी एंड जो इस केस में फ्री रेडिकल मैकेनिज्म ऑपरेट होगा। तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म भी मैंने करवाया है, ठीक है, आप वो देखो जाके।
तो वैसे सेम reaction है, क्या होगा कि देखो ये वाला बॉन्ड होमोलिटिकली ब्रेक होगा, ठीक है, दो सी एल रेडिकल्स आ जाएंगे और ये वाला बॉन्ड भी होमोलिटिकली ब्रेक होगा। देन होगा क्या कि यहाँ से एक एच रेडिकल और यहाँ से सी एल रेडिकल, ये दोनों कंबाइन करेंगे, क्या आ जाएगा हमारे पास एच सी एल, ठीक है। देखो ये दोनों कंबाइन कर गए, अब यहाँ पे एक रेडिकल, ठीक है, यहाँ पे एक रेडिकल रहेगा और सी एल पे एक रेडिकल, ये दोनों आपस में कंबाइन करेंगे, देन हमारे पास क्या है, हमारा डिज़ायर्ड प्रोडक्ट वो ऑब्टेन होगा। सिंपल सी reaction है, मैंने आपको ये रिएक्शंस करवा रखी हैं, आप देख लेना जाके, ठीक है। तो ये चीज़ है ना, ये हमें ऑब्टेन होगी, जिसे हम क्या बोलते हैं, बेंजाइल क्लोराइड, ठीक है जी, बेंजाइल क्लोराइड। ये सिंपल है, आई थिंक आपको ये पता ही होगा क्योंकि मैंने आपको एक लेक्चर में ये चीज़ें करवा दी थी। एंड एक और बात कि अगर मैं एक्सेस में सी एल पास करूं, ठीक है, एक्सेस में क्लोरीन गैस पास करूं, देन क्या होगा कि ये दोनों एच है ना, ये भी रिमूव हो जाएंगे, ठीक है, ये भी रिमूव हो जाएंगे एंड जो प्रोडक्ट है ना, तो वो कुछ इस तरह के प्रोडक्ट आएंगे हमारे पास, like C H C L sorry two and then excess में पास करेंगे सी, जो ये वाला एच है ये भी रिमूव हो जाएगा एंड सी एल थ्री। तो हम इसे क्या बोल सकते हैं, बेंजो ट्राइक्लोराइड और इसे बेंजल डाइक्लोराइड। लिख लो नेम, बेंजो ट्राइक्लोराइड एंड जब दो सी एल प्रेजेंट है देन बेंजल डाइक्लोराइड। ओके जी, ये चीज़ होती है अगर दो सी एल है देन बेंजल डाइक्लोराइड, अगर हमारे पास थ्री सी एल आ रहे हैं मतलब तीनों एच रिप्लेस हो गए, देन हम क्या यूज़ करेंगे टर्म बेंजो ट्राइक्लोराइड। ओके, तो एक नेक्स्ट बात और वेरी इंपॉर्टेंट कि सपोज हमारे पास कुछ ऐसा हाइड्रोकार्बन प्रेजेंट है, अरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, देन हम किस कार्बन पे प्रेफर करेंगे भी, किस कार्बन पे halogenation हो, इस वाले कार्बन पे और इस वाले कार्बन पे। तो देखो कितनी इजी सी बात है कि ऑब्वियस सी बात है कि इस वाले कार्बन पे होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखो यहाँ से अगर मैं एच रेडिकल को रिमूव करूँगी तो हमारे पास क्या बेंजाइल रेडिकल जनरेट होगा, ठीक है, कुछ ऐसा यहाँ पे C H C H three, तो ऐसा रेडिकल जनरेट होगा जो कि resonance stabilized है, ठीक है, resonance stabilise, that's why जो क्लोरिनेशन है या ब्रोमिनेशन है वो ऑलवेज जो carbon next to the aromatic ring है ना उसी पे होगी, ठीक है। तो ये क्या है, resonance stabilized, ठीक है। तो अब आपको समझ आया कि सिर्फ और सिर्फ जो next to the benzene ring है ना उसी पे ही halogenation होगी, क्योंकि वो वाले जो रेडिकल्स है ना Benzyl radicals, अब ये बेंजाइल रेडिकल बना, ठीक है, जो Benzyl radicals हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, ठीक है, resonance stabilized होते हैं, कहने की बात ये है। तो ये चीज़ थी halogenation के केस में, मतलब haloarenes के जो मेथड्स थे। I hope ये चीज़ आपको समझ आई होगी। Thanks for watching.